हेलो फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे एक 30 फीट विड्थ इंटू 40 फीट लेंथ का house plan. ओके, तो यहाँ पे मैंने एक टू बी एच के वाला house plan ड्रॉ किया हूँ, ठीक है। तो हमारा जो प्लॉट का साइज है, इधर आगे की तरफ फ्रंट साइड 30 फीट है चौड़ाई में, और दोनों साइड इधर और उस तरफ दोनों साइड 40 फीट है लंबाई में, ठीक है। तो 40 इंटू थर्टी, तो हमारा जो प्लॉट का साइज है ये है 40 into thirty equal to thousand two hundred square feet का ये हमारा प्लॉट है। ओके, तो ये जो प्लॉट है, जो आउटर लाइन दिख रहा है, ये हमारा प्लॉट का मार्किंग है। यहाँ पे इधर, इधर और इधर तीनों तरफ पड़ोसी का मकान है, और इधर फ्रंट साइड में हमारा मेन रोड है, ठीक है। <clears throat> ये हो गया हमारा मेन रोड। ओके, तो यहाँ पे मैंने दोनों साइड इधर ढाई फीट का, दो फीट सिक्स इंच का लंबाई में पूरा, ठीक है, पूरा लंबाई में, और इधर भी दो फीट सिक्स इंच का, ढाई फीट का मैंने स्पेस छोड़ दिया है ताकि हमारा घर को प्रॉपर वेंटिलेशन हो सके और मेंटेनेंस हो सके। और पीछे की तरफ भी मैंने डेढ़ फीट छोड़ा हूँ और आगे की तरफ भी मैंने डेढ़ फीट छोड़ा हूँ ताकि हमारा घर को प्रॉपर सेफ्टी मिले। तो यहाँ पे जो हमारा बिल्डअप एरिया रहा, जितने एरिया पे हम लोग बिल्डअप किए हैं, ये है थर्टी सेवन फीट लंबाई में और चौड़ाई में रहेगा ये हमारा ट्वेंटी फाइव फीट। ओके, तो ये हो गया हमारा मकान का साइज, ठीक है। तो मैंने ये प्लान ड्रॉ कर लिया हूँ, अभी मैं इसे हाईलाइट करूँगा और आगे आपको एक एक करके डिटेल्स में बताऊँगा। तो पहले मैं इसे हाईलाइट कर लेता हूँ। ओके, तो यहाँ पे मैंने नाइन इंच का दीवार रखा है और पाँच इंच का दीवार भी रखे हैं। तो जो आउटर वाल रहेगा ये सारे के सारे हमारा नौ इंच का रहेगा, और इनर वाल कुछ दीवार जो मैंने नौ इंच का रखा हूँ और कुछ दीवार जो मैंने पाँच इंच का रखा हूँ, ठीक है। तो दीवार को मैंने ऐसे डिवाइड किया हूँ कि जहाँ पे हमारा सारे लोड आएगा, मतलब दीवार के लोड रहेगा, वहाँ पे मैंने नौ इंच का दीवार रखा हूँ। और जहाँ पे हमका हमारा ज़रूरत नहीं पड़े, ज़रूरत नहीं है, ठीक है, पाँच इंच देने से भी चलेगा, वहाँ पे मैंने पाँच इंच का रख दिया हूँ। लेकिन आप चाहे तो सारे इंटरनल वाल को पाँच इंच का रखे, आउटर वाल को नौ इंच का रख सकते हैं। और आउटर वाल को नौ इंच का रखना इसलिए ज़रूरी है कि हमको घर को प्रॉपर सेफ्टी मिलता है और सारे के सारे लोड जो हमारा जो मकान का आराम से डिस्ट्रीब्यूट होके बैलेंस हो जाता है, ठीक है। तो ये जो मैंने रेड कलर कर रहा हूँ, शायद आपको वीडियो में शायद मेरून जैसे दिख रहा होगा क्योंकि थोड़ा ब्लैकिश लग रहा है। तो ये हमारा मेरून कलर आपको जो दिख रहा है रेड कलर में कर रहा हूँ, ये हमारा पाँच इंच का दीवार। यहाँ पे देखिए, जहाँ पे मैंने पार्टीशन किया हूँ, ये मैंने पाँच इंच का दीवार रखा हूँ, ठीक है। लेकिन आजकल क्या हो रहा है ना, जो हमारा लोड बेयरिंग स्ट्रक्चर में मकान नहीं बन रहा है, आजकल हमारा आरसीसी स्ट्रक्चर में बन रहा है सारे मकान। तो हमारा जो घर का जो लोड कॉलम और बीम के ऊपर आता है, ठीक है, सारे के सारे लोड कॉलम और बीम के ऊपर आएगा। तो यहाँ पे आपको अंदर का दीवार पाँच इंच का देने से भी चलेगा सारे के सारे, ठीक है। तो ये हो गया हमारा पाँच इंच का दीवार है जो रेड कलर किया। इसके बाद जितना विंडो और वेंटिलेटर मैंने छोड़ा है इसे ग्रीन कलर में हाईलाइट कर लूँगा कि आपको सही से पता चले कि कहाँ पे मैंने विंडो छोड़ा हूँ और कहाँ पे मैंने वेंटिलेटर छोड़ा हूँ प्रॉपर वेंटिलेशन के लिए। और इधर हमारा ओपन रहेगा तो ये भी मैंने ऐसे ग्रीन कलर कर दिया, हो गया। इसके बाद जितना मैंने डोर्स रखा हूँ सारे के डोर्स मैंने हाईलाइट कर दूंगा। मेन डोर यहाँ पे मैंने चार फीट का रखा हूँ और बाकी रूम्स वगैरह जो डोर है ये तीन फीट तीन इंच का और टॉयलेट कम bathroom का दो फीट पाँच इंच, दो फीट छः इंच रहेगा, ठीक है। ये हमारा एक स्टैंडर्ड साइज है, हो गया। तो यहाँ पे मैंने टॉयलेट का भी दो फीट पाँच इंच का रखा हूँ, ओके। तो फ्रेंड्स ये रहा आपका पूरा प्लान। अभी मैं इस प्लान के बारे में आगे आपको डिटेल्स में बताऊंगा, लेकिन इससे पहले मेरा एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि आप मेरा चैनल में नया है या अभी तक मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। तो चलो इस प्लान के बारे में आगे मैं आपको डिटेल्स में बताता हूँ। यहाँ पे हमारा रहेगा एंट्रेंस, ओके। हम जब यहाँ पे बाउंड्री वॉल लगाएंगे तो यहाँ पे एक गेट रहेगा और गेट पे हमारा एंट्री करेंगे। तो ये एंट्री करने से पहले आपको फर्स्ट मिलेगा एक Porch, जो हम ओपन बारंडा भी कहते हैं, ठीक है। इसे हम Porch कहते हैं, ओपन बारंडा कहते हैं, आंगन कहते हैं, ओके। इसका साइज रहेगा सात फीट चौड़ाई में और लंबाई में रहेगा यहाँ से सीढ़ी तक, ये रहेगा बारह फीट नौ इंच का, लगभग तेरह फीट का, ठीक है। तो ये जो हमारा ओपन बारंडा रहा इसे हम बाइक पार्किंग के लिए भी यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम लोग एक दो बाइक भी आराम से पार्किंग कर पाएंगे, ठीक है। इसके बाद ये रहा हमारा आउटर साइड ही सीढ़ी, ऐसे जाएंगे हम, यहाँ पे लैंडिंग करेंगे, फिर राइट टर्न लेके छत के ऊपर जाएंगे। यहाँ पे जो सीढ़ी का चौड़ाई रखा हूँ मैंने ये साढ़े तीन फीट का रखा गया है, ओके। और यहाँ पे रहा हमारा मेन डोर। मेन डोर का जब एंट्री करेंगे बड़ा सा हॉल मिलेगा आपको, ठीक है। ये जो हॉल है ये हॉल को हम drawing room cum dining room के हिसाब से यूज करेंगे, ओके। इसका जो साइज रहेगा हॉल का ये रहेगा ग्यारह फीट चौड़ाई में और लंबाई में रहेगा सोलह फीट। तो ग्यारह फीट इंटू सिक्सटीन फीट का बड़ा सा हॉल हो गया, जहाँ पे हम लोग आराम से डाइनिंग भी सेट कर पाएंगे, ठीक है। इसके बाद ये रहा हमारा Kitchen, हॉल के साथ अटैच करके है, ठीक है। Kitchen भी बड़ा सा रखा गया है। यहाँ पे चौड़ाई रहेगा सात फीट एक इंच का और लंबाई रहेगा ग्यारह फीट का, ओके। बड़ा सा Kitchen है। इसके बाद हम जाएंगे इधर, तो यहाँ पे आपको देख लीजिए एक आर्च छोड़ा गया है। ये हमारा एक आर्च है, साढ़े चार फीट का आर्क। अंदर जाएंगे तो ये छोटा सा जो रूम दिख रहा है आपको, ये है हमारा पूजा घर। पूजा घर का जो साइज है ये है साढ़े चार फीट चौड़ाई में और लंबाई में है छः फीट, ठीक है। इसके बाद इसके अपोजिट साइड में ये रहा हमारा पहला बेडरूम, बेडरूम वन। यहाँ पे मैंने 2 बी एच के किया हूँ, दो ठो बेडरूम। तो पहला बेडरूम का जो साइज है ये ग्यारह फीट चौड़ाई में रहेगा और बारह फीट एक इंच रहेगा हमारा लंबाई में, ग्यारह बाय बारह का। और इसके साथ एक अटैच टॉयलेट कम बाथरूम भी मैंने रखा हूँ, जिसका चौड़ाई रहेगा साढ़े चार फीट और लंबाई रखा है पाँच फीट नौ इंच का। यहाँ पे हमारा कमरों के साथ बाथरूम आ जाएगा। और इधर हो गया हमारा सेकेंड बेडरूम, बेडरूम टू, ओके, जिसका चौड़ाई रहेगा ग्यारह फीट और लंबाई रहेगा ग्यारह फीट, ग्यारह बाय ग्यारह का सेकंड बेडरूम। और इसके साथ भी मैंने एक अटैच टॉयलेट कम बाथरूम रखा हूँ, ठीक है, जिसका चौड़ाई साढ़े चार फीट रहेगा और लंबाई रहेगा पाँच फीट नौ इंच का। ओके, तो फ्रेंड्स ये रहा आपका पूरा प्लान। आशा करता हूँ आपको मेरा ये प्लान, मेरा ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा। तो एक लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। और ये वीडियो देखने के बाद मेरा ये प्लान कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। Okay, thank you.